हेलो एब्रीवान, साश्रीकाल स्वार्यानू, थोड़ा बहुत बहुत स्वागे तैज दी क्लास, आपा कर रहे सी थर्ड क्लास दी मैच दी बुख दा फोर्थ चाप्टर दिविजन, चलो हुन अगे बाद दियां, प्रॉपर्टीज ओफ दिविजन, यानि की दिविजन दि या किसे भी संख्यानू, एक दे नाल डवाइड किता जाए, उदा हिस्सा किता जाए, ता ओवो सेम नंबर या संख्या साथे को आंदी है, जिवे आठ लड़ू सी, एक बच्चे विच वांडनेने, किन्ने आंगे एक बच्चे नू? आठ दे आठा जांगे, क्योंकि एक कि बच्चे है, उवे ही, सेकंड प्रॉपर्टी, वेन नंबर इस डिवाइड बाइड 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 किता जानदा है, ते आंशर जो साथे को आंदा है, वो आंदा है, वान, जिवे फाइव बलून सी, ते मन लो पांच बच्चे नू देने सी, ये पांच गुबारे, ठ कि है, ते हरेक दे कोल किनना आएगा, फाइव डिवाइड बाइड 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 करो, ते आंशर हमेशा, वान ही आएगा, अगला, वेल, वी डिवाइड बाइड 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 अगला, वेल, वी डिवाइड जीरो गोगे नाल डवाइद कर देया, ता उसदा आंसर 0 ही आंदा है, जिवे 0 divided by 3, आंसर आगया 0, जिवे 0 बिच आगया, ते आंसर भी साथा गुल हो जूगा, 0 हो जाओगा, इस नाट पॉसिबल तू डिवाइद एनी नंबर भाई 0, किसे भी नंबर नू, तुसे जीरो हिस्स्या दे बिच की में बंड सक देओ, है न, ते आंसर आगया साथे कौल, C, ते तिन प्रॉपर्टीज ने, ते उना दे अता आ रहे, ते इत्थे सवाल है गे ने, किसे भी संख्या नो, किसे भी नंबर नू, उससे नंबर दे नाल दवाईड किता जाए, आंसर आजेगा, 1, 3 divided by की, 1 आएगा, किसे भी नंबर नू, उससे नंबर दे नाल दवाईड करोगे, आंसर आगया, 1, 0 divided by 5, किसे भी नंबर नू, 0 दे नाल दवाईड करोगे, आंसर साथे कौल, 0 आएगा, 1, dash divided by 2 is equal to 0, आंसर 0 है ताएदा, मतलब एक नंबर जरूर, 0 होएगा, 2 divided by 2, किसे भी नंबर नू, उससे नंबर दे नाल दवाईड किता जाए, आंसर आएगा, 1, 10 divided by केडा, नंबर इस एकोल to 1, 10 नू, की दे नाल दवाईड करीए, कि 1 आजे, आंसर, 10 नू, 10 दे नाल दवाईड करोगे, आंसर आजाएगा, 1, आगे है, division by play way method, यानि की, खेर-खेर दी विदी दे नाल, अपा division बारे सिखांगे, लेट्स लेर्न, चलो बात ने हां, गाल कित्ती हुई है, तोड़ वी विल लेर्न division विद दे हैं, आज असी पैसे दे नाल, पैसे दी मदद दे नाल division सिखांगे, वी विल यूज करनसी नोट्स अफ 1, 2, 5, and 10 फोटे विजन, असी वंद दे ले, केड़े केड़े नोट्स अदा इस्ते माल करांगे, एक रुपए, दो, पांज, दस, ठीक है, ते हुन टीचर खेंदे ने, I have rupees 16, मेरे कोल 16 रुपए ने, I want to distribute it equally between two children, ते मैं इस नू बरापर वंद ना चांदियां दो बच्चेयां दे विच, How many rupees will each child get, ते हर किसे बच्चे कोल किनने पैसे आणगे, या हर बच्चे नू किनने पैसे मिलंगे, 16 रुपए ने, दो बच्चेयां दे विच वंद ने, Choose any two children to demonstrate and one more child to take 16 rupees from currency notes and tell him to distribute it in between two children, ते थे कहा गया भी प्रदर्शन कितना जाएगा कि दो बच्चे लए जानगे, ते एक बच्चा होड लेया जाएगा जो 16 rupees कड़ेगा गुलख दे विचों, ते दो बच्चेयां दे विच वंद देगा, ठीके, फुल होएगा कि 16 दे दो हिससे कारने ने, कि मैं कितने जानगे, कि मैं कह सकनी है 16 divided by 2, ओ आंसर आएगा, फुल 2 दे टेबल दे विच 16 कि मैं आंदा है, सानू पदा 2 multiplied by 8 उनदा है 16, यानि कि हरे एक दे को 8 रुपए आंगे, तीजा बच्चा जाके पहले बच्चे नू 8 रुपए देगा, एथे टीचर कहा रहे ने, कि तुसी 10 रुपए दे सकते हो, जे 16 नू बच्चा कहांदा है, जे 10 रुपए दे सकते हो, ते बच्चा कहांदा है, जे 10 दांगे हर किसे नू 10 प्लस 10 ता 20 हो जाएगा, साड़े कोलता सिरफ 16 रुपीज ने, ठीक है, ते बच्चा कहनदा है, इट विल बी मोर देन 16 रुपीज, एथा 16 रुपए तो भी बाद हो जूगा, फे टीचर पुछ देने, चैन यू गेब रुपीज 5 तो एच चाइल्ड की, तुसी हर एक बच्चे नू 5 रुपए दे सकते हो, यू गेंदा, येस माम, 5 प्लस 5 तो 10 रुपीज बढ़ जानगे, तो 16 रुपीज बाद है गर, नौ, विल लेफ्ट विद रुपीज 6, जे आप माँ 16 रुपए दे बिच्चो 10 रुपए काड़ दे, बच्चे किनने साध्य कोल 6, चैक है, उन साध्य कोल बच्चे 6, आज, विल लेफ्ट रुपए बच्चे ने हर किसे कोल 5 पंच पंच न दे नहीं सकते, ते आप माँ की करांगे, देन गिव 2 तो इट चाइल, दोना नू दो दो रुपए देते, उन किनने बच्चे कोल 6 दे विच्चो 4 कड़ा दो, आप माँ वर्ण लगा, है की नहीं? ते इदा मतलब यह है गया, पहला तुसी 16 दे विच्चो 10 कड़ा दे, हर बच्चे नू 5 पंच पंच रुपए मिल गए, बिलकुल मिल गए जी 5 पंच पंच रुपए, उस तो बाद साड़े कोल किनने पैसे बचे? 6 रुपए बच गए, 6 दे विच्चों तुसी दोना नू 2 दो रुपए दे ते, आ देखो, ते साड़े कोल फेर बच गए 2 रुपए, ते 2 दे विच्चों फेर 2 कटा, ते दोना नू 1 एक एक रुपए देता, ते साथे को 0 बाच गया जे ए नहीं भी समझाया दुज्जा तरीका है नूँ समझनदा ए है गया भी 16 नूँ आपां 2 देनाल डवाइड कार तरीका है देखो 16 रुपे ने ओनू आपां 2 देनाल डवाइड कार दे सब तो पहला 2 बहार लिखता 16 अंदर लिखता सब तो वड़ा जड़ा नूबर है गया है तीने नाल आपा डवाइड कार साग दे वैसा तर सिद्धा भी हो जुगा 8 दिनाल बट पहला आपां 10 तक पहुंचे 2 5 जार 10 किनने बच गया 6 उस तो बाद 2 2 जार 4 किननना बच गया 2 ते फिर 2 दे विच्चो 2 काट दू हर एक कोल किनना मिल जूगा पैसा 1 रूप ते कैंट दा मतलब 5 रूपे फिर 2 रूपे मिले फिर 21 रूपेया मिले ते टोटल 2 ना नू किनने पैसे मिले 8 रूपे ठीक है जी अग्गे भी उवे ही दित्ता हुए है 36 डिवाइड बाइ 3 सब तो पहला देखो 36 अंदर लिखिया डब्बे दे विच 3 बाहर उन सान नू पता है कि सब तो पहला 10 वाला काट लें दे 3 तेन जार 30 तेन बच्चेयां विच 36 रूपीज वांडने ने पहला सारे नू 10 10 ते 10 रूपीज दे दो ते जे आपां 10 10 10 काट ते 30 काट ते बच्चे किनने साठे को 6 रूपीज हुम 3 नू की दे नाल मल्टिप्लाइ करिये कि साठे को आंसर आजाए 6 3 मल्टिप्लाइड बाइ 2 आंसर आगया 6 यानि की 2 रूपे होर सार्या नू दे ने ने 2 ते 2 दे दो हेलो एब्रीवान साठे काल सार्या नू थोड़ा बहुद बहुद स्वागे तैज दी क्लास आपा कर रहे सी 3rd क्लास दी मैट्स दी बुक दा 4th चाप्टर दिविजन चलो हुन अगे बाद दियां प्रॉपेटीज अफ दिविजन यानि की डिविजन दियां विशेशता मा ते प्रॉपेटीज पाड़तेयां पहला वेन नंबर इस डिवाइड़ बाई वन वी गेट दे सेम नंबर एज आंसर जी किसे भी नंबर नू या किसे भी संख्या नू एक दे नाल डवाइड किता जाए हिस्सा किता जाए ता वो वो सेम नंबर या संख्या साथे को आंदी है जीवे आठ लड़ू सी एक बच्चे विच वांडनेने किनने आंगे एक बच्चे नू आठ दे आठा जानगे क्योंकि एक ही बच्चे है वे ही सेकिंड प्रॉपेटी जदो किसे भी संख्या नू अपने आप देनाल डवाइड किता जानदा है ते आंसर जो साथे कोल आंदा है ओ आंदा है जीवे 5 ब़ून सी ते मानलो 5 बच्चे नू देने सी ये 5 गुबारे ठेक है ते हर एक दे कोल किनना आएगा 5 डिवाइड बई 5 आंसर आगया साथे कोल 1 उवे ही 6 डिवाइड बई 6 आंसर आएगा 1 0 नहीं आएगा किसे भी संख्या नू उस संख्या देनाल डवाइड करो ते आंसर हमेशा 1 ही आएगा अगला when we divide 0 by any number we get 0 as the answer always जदो असी किसे भी संख्या नू 0 देनाल डवाइड कर देया ता उस दा आंसर 0 ही आनदा है जिवे 0 divided by 3 आंसर आगया 0 जे 0 विच आगया ते आंसर भी साड़ा गुल हो जूगा 0 हो जाओगा इट इस नॉट पॉसिबल टू डिवाइड एनी number by 0 किसे भी number नू तुसी 0 हिस्से आदे विच कि में वर्ण सक देओ है ना ते आंसर आगया साटे को 0 इत्तिन प्रॉपर्टीज ने ते उना दे अता आरे ते इत्ते सवाल है गे ने लेट्स डू आओ करिए फिल इल दे ब्लांक्स पहला है गया 4 divided by 4 किसे भी संख्या नू किसे भी number नू उससे नंबर दे नाल दवाइड किता जाए आंसर आजेगा 1 3 divided by की 1 आएगा किसे भी number नू उससे नंबर दे नाल दवाइड करोगे आंसर आगया 1 0 divided by 5 किसे भी number नू 0 दे नाल दवाइड करोगे आंसर साथे कोल 0 आएगा डाश डिवाइड बाइ 2 is equal to 0 आंसर 0 यह ता यह दा मतलब एक नंबर जरूर 0 होएगा 2 डिवाइड बाइ 2 किसे भी नंबर नों से नंबर देना डवाइड कीता जाए आंसर आएगा 1 10 डिवाइड बाइ केडा नंबर इस इकोल डू 1 10 डिवाइड करिये की 1 आजाए आंसर 10 डिवाइड करोगे आंसर आजाएगा 1 आगे है डिविजन बाइ प्लेवे मेथड यानि की खेड खेड दी विदी देनाल अपपा डिविजन बारे सिखांगे लेट्स लर्न चलो वातने आम अज असी पैसे देनाल पैसे दी मदद देनाल डिविजन सिखांगे वी विल यूज करंसी नोट्स अफ 1, 2, 5 and 10 फो डिविजन असी वंड देलेई केडे केडे नोट्टा दा इस्तेमाल करांगे एक रुपए दो पांज दस ठीक है तेहुन टीचर कहनदेने I have रुपीज 16 मेरे कोल 16 रुपे ने I want to distribute it equally between two children ते मैं इसनू बराबर वंड ना चांदियां दो बच्चेयां दे विच How many रुपीज will each child get ते हर किसे बच्चे कोल किनने पैसे आणगे या हर बच्चे नू किनने पैसे मिलंगे 16 रुपे ने दो बच्चेयां दे विच वंड ने Choose any two children to demonstrate and one more child to take 16 रुपीज from currency notes and tell him to distribute it in between two children ते थे कहा गया भी प्रदर्शन किता जाएगा कि दो बच्चे लए जानगे ते एक बच्चा होड ले आ जाएगा जो 16 रुपे कड़ेगा गुल्लक दे विचो ते दो बच्चेयां दे विच वंड देगा ठीक है उन होएगा कि 16 दे दो हिस्से कार्ने ने कि मैं कित्ते जानगे कि मैं कह सकनी है 16 डिवाइड बाइ 2 ओ आंसर आएगा उन 2 दे टेबल दे विच 16 कि मैं आनदा है सानु पता 2 multiplied by 8 उनदा है 16 यानि कि हर एक दे कोल 8 रुपे आनगे तीज़ा बच्चा जाके पहले बच्चे नू 8 रुपे देगा फेर तीज़ा बच्चा जाके दुज़े बच्चे नू 8 रुपे देगा एथे टीचर कहारे ने कि तुसी 10 रुपे दे सक देओ जे 16 नू वंड ना है कि तुसी 10 रुपे दे सक देओ ते बच्चा कहनदा है नू मैम जे 10 दस दांगे हर किसे नू 10 प्लस 10 ता 20 है हो जेगा साड़े कोलता सिरफ 16 रुपे ने ठीक है ते यो बच्चा कहनदा है इत विल बच्चे नू पांच रुपे दे सक देओ ते यो कहनदा है येस मैम 5 प्लस 5 ता 10 रुपे बढ़ जानगे एता 16 नालो कट हैगा नाव वियर लेफ्ट विद रुपीज 6 जे आप मां 16 दे विच्चो 10 रुपे कट दे बच्चे किन्ने साड़े कोल 6 ठीक है उन साड़े कोल बच्चे 6 एंड वियर लेफ्ट विच्चे रुपे बच्चे ने हर किसे कोल पंच पंच न दे नी सक दे ठीक है ते आप मां की करांगे देन गिव 2 तू इट चाइल्ड दोना नू दो-दो रुपे दे दे उन किन्ने बच्च गे साड़े कोल 6 दे विच्चो 4 कड़ा दो ते बच्च गे साड़े कोल 2 दो रुपे बच्च गे ते इक-एक होड दे दो ते जी एक-एक होड दे ता ते ए दो भी खतम हो गया यानि की 6 दे दो हिस्से बना के तिन-तिन दे विच्च आपां वांड था है की नहीं ते इदा मतलब ए है गया पहला तुसी 16 दे विच्चो 10 कड़ा आते हर बच्चे नू पांच-पांच रुपे मिल गए बिलकुल मिल गए जी पांच-पांच रुपे उस्तो बाद साढ़े कोल किनने पैसे बचे छे रुपे बच गए छे दे विच्चो तुसी दोना नू दो दो रुपे देते आ देखो ते साढ़े कोल फेर बच गए दो रुपे ते दो दे विच्चो फेर दो कड़ा आते दोना नू एक एक रुपे आ देता ते साढ़े कोल जीरो बच गए जे ए नहीं में समझाया दुज्जा तरीका है नू समझन्दा ए है गया वी सोला नू आपन दो देनाम डवाइड करते दें सोला तरीक है देखो तोला रुपे ने ओ न्यू आपन दो देनाल डवाइड करते है सब तो पहला 2 बाहर लिखता 16 अंदर लिखता सब तो वड़ा जड़ा नमबर है गया है जी देनाल आपप डवाईर कार साग देयां वैसा तर सिद्धा भी हो जुगा अठ देनाल बट पहला आपँ दस तक पहुंचे टू, फाइव जार टैन, किन्ने बच गया शिक्स, उस्तो बाद टू, टू जार फोर, किन्ना बच गया टू, ते फिर टू दे विच्चो, टू कट दो हर एक कोल, किन्ना मिल जूगा पैसा वन रुपी, ते कैंट दा मतलब पांच रुपे, फिर दो रुपे मिले, फिर एक एक रुपे आ मिले, ते टोटल दोन्ना नू किन्ने पैसे मिल गए, आठ रुपे ठीक है जी अगे है, let's learn 36 divided by 3 जे 36 नू 3 दिना डवाइड करना है, 3 बाहर आगया 36 अंदर आगया उन अपा की करना है 3 10s अद 30 हुंदा है, सानू पता है, ठीक है 3 multiplied by 10 किन्ना हुंदा 30 जो अपा अथि लिखता उन 36 ने विच्चो जे तुसी 30 काड दोंगे तर थोड़े को बाच जोगा 6, 6 दे विच्चो 0 गए 6 आंसर आगया उन 3 किन्नेज आर 6 हुंदा है आपा कह सकते, 3 2 जार जी 6, 6 दे विच्चो 6 गए ते बाच गया 0 यानि कि साध्डी जेडी डिविजिन होई है, वो किन्ने दी होई है 10 प्लस 2 10 दे विच्च टू आड़ कारदो 12 यानि कि 36 नू आपा तिन हिस्से यां दे विच बढ़ सकते रहे ति हरे एक हिस्से दे विच पारा चीजा आर्ण जे उवे ही अगला ट्राइ करके देख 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 है एते हैं गया 48 डिवाइड बाइ 2 हुन जी तू सित्या आनाल देखोंगे 48 अंदर लिखता 2 बाहर हुन 2 10s आर सानु पता 20 2 multiplied by 10 आपा टेबल याद किता सी किनना हो गया 20 हुन एना दोना नू माइनस करांगे 48 दे विच्चो 20 गया 8 दे विच्चो 0 गया 28 नो पहला आपा 20 दे नाल कटा वाँगे क्योंकि 2 10s आर फेर तो 20 10 दा नोट ही खोर गया 28 दे विच्चो 20 गया बच गया 8 कि वे पहुंचिया जा सकते 8 तक 2 multiplied by 2 पहले 12 हिस्सा करता क्योंकि 4 दा नोट ता हुन दा नहीं सानू पता है पर 2 4 0 8 हुन दा है मैं 2 एसले ही लिता क्योंकि सादे को लेथे 12 नोट से गा ठीके एना नोटा विच्चो आपा चूज करना है एथे आ गया 2 2 0 4 8 दे विच्चो 4 गये 4 रहे गे फिर 2 2 0 12 नोट से गा 4 4 दे विच्चो 4 गये कुछ भी नहीं बच्चया एड किना किना नोटा नोट सानू करना पाएगा ते आननाल देखियो 2 10 10 दे 2 2 2 2 10 प्लस 10 हो गया 20 20 प्लस 2 22 22 प्लस 2 हो गया 24 यानि कि जे आपा 48 नोट डिवाइड कर देया 2 हिस्से आं दे विच्च ते हरेक हिस्से दे विच्च 24 जा आनि कि जे चलो होना आपा अगला क्वेश्चन करके देख देया एथे लिखिया है तो सॉल्व ओर कॉंपलेक्स सम्स आड करंसी नोट्स ओफ 20 इन करंसी नोट्स ओफ 1,2,5 याट है उपड़ जे आपा सवाल कितने सी उना विच्च आपा इस्तिमाल कितने सी एक दा नोट, दो दा नोट, पांच दा ते 10 ते हुनों कहरेने भी ठोन नोट छुट है गिये भी येदे नाल नाल तुसी वी दा नोट भी इस्तिमाल कर साकते हो चलो कारके देख रहा है, 48 डिवाइड बाइड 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 टू, 48 अंदर आया तू, जे आपा 20 दे नोट दे नाल मल्टिप्लाइड कारते हैं, 20 मल्टिप्लाइड बाइड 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 जीरो, जीरो होंदा है फिर 2 multiplied by 2 होंदा है 4 ए आगया जी 40 20 multiplied by 2 हो गया साध्य कुल 40 ते 48 दे विच्छो 40 गए 8 रह गया उन साध्य कुल के रह नोट है जी मैं 2 नू 5 दे नाल multiply करा ओ हो गया जी 10 बड़ा हो गया 2 नू 2 दे नाल multiply करा ते साध्य कुल आजेगा 4 ए छोटा है गया दिल्कुल है गया ते 8 दे विच्छो 4 कटा आदो रह गया जी 4 फेर हुन 4 नू खतम करना है सानू पता है 2 multiplied by 2 होंदा है जी 4 ते केड़े केड़े नंबरा नू हुन आपा add करांगे एकता हो गया साध्य कोल 20 फेर आगया एवाला 2 दे 2 20 प्लस 2 हो गया 22 22 प्लस 2 हो गया 24 जाने कि 48 नू दो पराबन हिस्से आरे विच डिवाइड करांगे किन्ने हो गया 24 ते 24 अगे चल देयां 75 divided by 3 फुन 3 multiplied by 20 20 नू जे तुसे 3 रे नाल multiply करो एनू आपा add लिख साग देया पल्ला एना दोनों नू multiply किता 3 multiplied by 0 हो गया जी 0 ते फिर एना दोना नू multiply करना है 2 multiplied by 3 हो गया 60 ते आपा लिखना 3 multiplied by 20 आगया जी साथ दे को 6 0 60 पुन 75 दे बिचो 60 कटाओ 5 दे बिचो 0 गये 5 7 दे बिचो 6 गये 1 फुन 3 multiplied जे 10 दा नोट इस ते माल करांगे हिस्या आच बंडन दे लही ते हो जुगा 30 जो 15 तो बंडा है जे 3 multiplied by 5 कर दे आते हों होंगा 15 सानू भी 15 ही चाहिद है ते 3 multiplied by 5 जे आगया जी 15 जो एड केड़े केड़े नमबरा नोट करांगे 20 plus 5 जे हो गया 25 ते 75 नो जो तिन बराबर हिस्यां दे विच आपा बंडना है उदे विच हरे एक दे विच 25 कीजा आण किया उन एना सारे नमबर से ना हुन दे जेड़ा आपा अंदर लिख देया ब्रैकेट दे अंदर उन्हों आपा कहीद है जेड़ा बंडे वाला नमबर हुन दे हो हमेशा अंदर जागता है मैं अद्दा करके लिख सागती है जेड़ा बंडा वाला नमबर है गया विच ओ अंदर गया एनू कहीद है डिविट देंड जेड़ा बाहार हुन दे है उन्हों आपा कहीद है डिवाईजर ए लिख है ज तो दासतर नहीं या, अंदर लिखे जान वाले नमबर नूं डिविडेंट कही रहा, बाहर वाले नूं डिवाइजर ते जो आंसर आंदा है उनूं आपा कोशिंड कही रहा, ऐथे है, डिवाईड, टू डिजिट स नमबर वाई वाई डिजिट नमबर, एक डिजिट दे करना है यानि कि 1 तो लेके 9 तक तुसी कोई भी नंबर चुन साकते है ठीक है ए ओप्शुन्स है कि ने साथे कोल ए वन डिजिट देने सारे 10 जी रहे गया है और 2 डिजिट है 1 2 चलो शुरू कर देया सब तो पहला है 12 divided by 2 12 नू आपां अंदर रख्या 2 नू आपां बहार रख हुन 2 किन्ने सा 12 हुन्द है 2 1s are 2 2 2s are 4 2 3s are 6 2 4s are 8 2 5s are 10 2 6s are 12 ए आगया जी 6 ए आगया 12 कांटा बच गया 12 बारा दे बिच्चों 12 गया क्रॉस ते आंसर है दा आगया साथे कोल 12 divided by 2 is equal to 6 1-digit number है पुवें आगये चल देया 18 divided by 2 ए आगया जी 18 ए लाइन लंबी 2 बाहर ए जीड़ा 6 है में नू लग देया तो उनू पता ही होगा है नू कोशिंट कहीं हुन 2 नू की देन आल multiply करिये की 18 आए चरो फेर तो 2 दा टेबल बोल देया 2 1s are 2 2 2s are 4 2 3s are 6 2 4s are 8 2 5s are 10 2 6s are 12 2 7s are 14 2 8s are 16 2 9s are 18 ए गया cancel यानि की इदा अंसर आगया साथे कोल 9 अगे चल देया हम अगे है के 24 divided by 3 यानि की साथे कोल अंदर आगया 24 एथे आगया साथे कोल 3 चलो 3 इदा टेबल देख देया काके भी किथे आगया 24 3 किंडेs are 24 हुन देया 3 1s are 3 3 2s are 6 3 3s are 9 3 4s are 12 3 5s are 15 3 6s are 18 3 7s are 21 3 8s are 24 यानि की 8s are 24 एग अंसर आगया जी एग ये ता ही हो साक्देने जे साम स्टेथ होनूं मल्टिप्लिकेशन दे टेबल आग देने 2 दा हो गया 3 दा हो गया 4 दा हो गया 5 दा हो गया दे 10 दा आपा पिछे कित्ते होए ने अगला है 30 अंदर डिवाइड़ बाइ 3 3 किन्ने सार 30 होन दा है फिर तो 3 दा टेबल 3 1's are 3 3 2's are 6 3 3's are 9 3 4's are 12 3 5's are 15 3 6's are 18 3 7's are 21 3 8's are 24 3 9's are 27 फुन देखो आपा वन डिजिट देनाल करना है तो यह थे 9's are 27 होन दा है 10's are की होन दा है 3 10's are 30 पर यह था दो डिजिट दा नंबर हो गया सानू तो वन डिजिट देनाल सॉल्व करना है तो सब तो पहला आपा लाँगे 3 9's are 27 चीक है एदे विच्चो 30 दे विच्चो 27 कट दो तिन रह जाना है उन 3 किन्ने जार 3 होन दा है 3 1's are 3 आंसर की वे आएगा 9 plus 1 is equal to 10 3 10's are 30 होन दा है पर क्योंकि सानू केहा गया सी भी 1 डिजिट दा नंबर ही इस्तेमाल करना है ते से लिए ब्रेक लाती आपा 9 दे जाके ते फिर 1 देनालो नू प्वेस्टिन नू अगे आपा solve कीता है अगे चल दियां अगला है 16 divided by 4 सब तो प एथे 4 आगया एथे ए आगे जी रहते हैं हुन चल दे हैं 4 दे टेबल वाल 4 किन्ने जार 16 होन दा है 4 1s आर 4 4 2s आर 8 4 3s आर 12 4 4s आर 16 यानि कि आंसर आगया 4 वे ही एथे आगया 28 एथे आगया 4 उन 4 किन्ने जार 28 होन गया शुरू कर दे हैं 4 1s आर 4 4 2s आर 8 4 3s आर 12 4 4s आर 16 4 5s आर 20 4 6s आर 24 4 7s आर 28 7 28 ग्रॉस लगा दो आंसर आगया जी साटे कोल 7 अग्ये चाल दे हैं 80 डिवाइड बाइड बाइट 10 अंदर आएगा 80 बाहर आएगा 10 उन 10 किन्ने जार 80 होन दे हैं चलो solve कर दे हैं 10 दा टेबल जित होनों याद होगा ताहीं आंसर हो साकता हैं 10 1s आर 10 10 2s आर 20 10 3s आर 30 10 4s आर 40 10 5s आर 50 10 6s आर 60 10 7s आर 70 10 8s आर 80 दे है भी एक डिचिट दा नंबर चलो 8080 क्रोस मार दो आंसर आगया साथे कोल 1 पुबे ही अगला क्वेश्चन है गया साथे कोल 57 नू डिवाइड करना है 3 दिना यहनू आपा एथे solve करांगे 57 डिवाइड बाइड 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 थ्री उन एनू सौखा करन दे लई आपा की करांगे 57 एथे लिख लिख लिया 3 लिख लिया बाइड बाइड उन आपा 1 डिजिट दा नंबर ही यूज करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तक दा टेबल एदिना यूज़ कर सकते हैं ते 57 वैसे भी वह वड़ा नंबर है गए ते जे मैं कहां 9 multiplied by 3 या फिर 3 multiplied by 9 वो हुनगा 27 ते आपा 9 तो शुरू कारते हैं जोड़ा सब तो वड़ा नंबर है गए 57 दे मिच्चो 27 कठा दो सेवन दे मिच्चो जे आपा 7 कठा आते हैं आंसर रहा गया जी साड़े कूल 0 ते 5 दे मिच्चो जे आपा 2 कठ देए 1, 2, 3, 4, 5, 2 कठा दो बाच गया साड़े कूल 3 वन डिजिट नंबर ही इस्तेमाल करना है हुन 30 है गया उसा आनू पता है 3 तैन जार तो 30 हुनद है पर पहला आपको एनू 9 देना लिखांगे फेर आगया साड़े कूल 27 ते 30 दे विच्चो जी 27 गया 28, 29, 30 आ देखो तेन बाच गया 3, 1, 3 कुछ भी नहीं बाच गया ते आंसर की में आओगा साड़ा एथे बाच गया साड़े कूल 9 प्लस 9 प्लस 1 9 प्लस 9 प्लस 1, 9 प्लस 1 हो गया साड़े कूल 10, 10 प्लस 9 हो गया साड़े कूल 19 ते आपका लेख सकते हैं 9 प्लस 9 प्लस 1 is equal to 19, सिंगल डिजिट देना जी आपका solve परागे अगला भी उद्दा ही है 65 divided by 5 65 divided by 5 ए आ गया जी 65 ए आ गया 5 table गाना शुरू कर दे हैं फेर तो आपका 5 ता सानू पता है 5 नाइन जार 45 हो था यू थानू table याद हुए ताप उन एथे 9 जार 45 लिख दे हैं माइनस कर दे हैं 5 दे विचो 5 गया आंसर आगया साड़े कूल 0 6 दे विचो 4 गया 2 उन 5 किन्ने जार 20 हो दे हैं 5 1 जार 5, 5 2 जार 10, 5 3 जार 15, 5 4 जार 20 हो दे हैं 20 दे विचो 20 गये कुछ भी नहीं बचया यानि कि आपका कै सकने हैं जी आपका 65 दिवाइड करिए 5 दे ना आलते आंसर आएगा 9 प्लस 4, 9 दे विच 4 एड करो करते हैं जी 10, 11, 12, 13 आंसर आगया 13, 9 प्लस 4 इस एकुल तो 13 आंसर ठीक है अगे चल दे हैं अगला question तान्या है थर्टी टू टौफी तान्या दे कोल बत्ती टौफियां है गया ने ते ओ ये टौफियां नो अपने दो दोस्तां विचकार बराबर वाणना चाओं दी है दो दोस्त प्यान रख्यों ये नंबर दो एक नंबर है गया 32 उसते हर दोस्तनू किन या टौफियां मिलन गया आपकी करने 32 नू दो हिस्यां दे विच वर्णना यानि की 32 डिवाइड बाई टू एई क्वेस्चन है गया चलो हुन आपका डिवाइड कार दें लिए 32 नू दे ना लिए 32 डिवाइड बाई तू एरिया जी 32 एरिया 2 इतने दी कोई पावंदी नहीं है भी एक डिजिट दे नाल ही solve करना है पर क्योंकि सवाल उससे पेजते है ते एक डिजिट दे नाल भी answer करनांगे ते दो डिजिट दे नाल सब तो पहला सानुपता 2 multiplied by 10 सब तो वड़ा नंबर table दे विच ओई है गया 20 एथे जिए आपपा 10 लिखांगे ते 2 10s are 20 2 दे विच ओई 0 गए 2 3 दे विच ओई 2 गए 1 चलो टेबल गिन लाइए 2 1s are 2 2 2s are 4 2 3s are 6 2 4s are 8 2 5s are 10 2 6s are 12 यानी की 6 are 12 टोटल किन्यां टॉफियां मिलियां हर एक बच्चे नूँ जे आपां बती टॉफियां दो हिस्से आंदे विच बांट नहीं है आंसर आगया जी 10 ब्लस 6 is equal to 16 टॉफियां जो हर एक नूँ मिल दिया हो है गियांने 16 टॉफियां ए लिखना पौज दूई एह ही क्वेस्टन जे आपां वन डिजिट दे नाल करना होए 32 लिखता 2 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 3s are 6, 2 4s are 8, 2 5s are 10, 2 6s are 12, 2 7s are 14, 2 8s are 16, 2 9s are 18, 2 10s are 20 हुन एह वन डिजिट वाल है क्योंकि 9 1 डिजिट दे है 2 9s are आपा लिखनांगे 18 हुन सब तो पहला 32 दे विच्चों आपा 18 कटा आने ने 32 माइनस 18 एह क्वेस्टन है एह आजूगा 12 क्योंकि आपा 2 दे विच्चों 8 का कटा आनी सकते ते 12 दे विच्चों 8 गए रह गया ज तिन डा बंद गया 2 क्योंकि अथेक नंबर गया से दो दे विच्चों एक गए एक एह आगया जी 14 और 2 किने जार 14 हुन दै चलो फिर देख लिए 2 किने जार 14 हुन दै एरिया जी 2 7s are 14 हुन दै मुझ भी नहीं बच्चे हुने टेबल मिटाया जा सकता है ते 32 नुझे आपम प्लस 7 10 11 12 13 14 15 16 आंसर आगया जी 16 तौफिस अगे चल देया अवनीत हस 10 इरेजर्स अवनीत ने कोल 10 इरेजर या रबडाने he wants to distribute these erasers equally among his 5 friends ते उहो एना एरेजरा नुझ अपने 5 दोस्तां दे विच बराबर बडना चाहूंग है यानि की 10 divided by 5 किनना हुन रहा है how many erasers will each friend get हर एक दोस्त नुझ किननी erasers या रबड मिलेगी 10 नुझ 5 friends दे विच बडना है यानि की 10 divided by 5 simple है 10 अंदर गया 5 पहाँ 5 अंदर फाइव 5 तू जार 10 यानि की 2 आ गया 10 आ गया खतम आंसर आ गया जी इस question दा 2 यानि की हर दोस्ते को 2 erasers होंगी अगे चाल देयां there are 20 students in a class एक जमाद दे विच वी विद्यार थी ने they are sitting equally in 4 rows ओहो 4 rows दे विच एद्दा करके वी बच्चे बरापर बैठे ले how many students are sitting in each row हर रोदे विच किन्ने बच्चे बैठे ले 20 divided by 4 20 divided by 4 is equal to 20 अंदर 4 पाः 4 किन्ने बच्चे बच्चे होंगा 4 1s are 4 4 2s are 8 4 3s are 12 4 4s are 16 4 5s are 20 A बिल गया जी match 4 5s are 20 cross 5 अंसर आ गया जी 5 बच्चे बैठे ने हर एक रोदे विच एद्दा करने ठेक है बटा ते एस ही अज़ती क्लास में उमीद कार गया तुसी कुछ ना कुछ नवा जरूर सिख्या होएगा ते हुन आपा मिलांगे अगली क्लास से विच तब तक अपना त्यान रुखिए बाई बाई